जोड़ी हुई कोई भी चीज हमें सहज ही अपनी और आकरसित करती हैं यही नहीं आप ये भी बताएं आखिर इंसानों को एनिमर्स के साथ कैसे बिहेव करना शोईए हमारी fundamental duties में भी तो respect for animals पर जोड़ दिया गया है मेरी आप सभी से अपील हैं कि आप इस competition में जरूर भाग लीजिए क्या पता इनाम स्वरूप चीते देखने का पहला आउसर आपको ही मिल जाए मेरे प्यारे देश स्वासियों आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानोताबादी चिंतक और महान सपूत दिन दयाल उपाज़ जी का जन्मदिन मनाये जाता है किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशित करते हैं दिन दयाल जी के विचारों के सबसे बड़ी खुबी यही रही है उन्होंने अपने जीवन में विश्वह की बड़ी बड़ी उतल पो देखा था वो विचार धारों के संगर्शों के साक्षी बने थे इसलिए उन्होंने एकात्म मानव दर्शन और अंतियोदय का एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था दिन दायल जी का एकात्म मानव दर्शन एक ऐसा विचार है जो विचार धारा के नाम पर द्वंत और दुराग्रत से मुक्ति दिलाता है उन्होंने मानो मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्शन को फिर से दुनिया के सामने रखा हमारे सास्त्रों में कहा गया है आत्मबत सर्वभूत एशू अर्था हम जीव मात्र को अपने समान माने अपने जैसा विहवार करें आधुनिक, सामाजिक और राजनेतिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्सन कैसे दुनिया का मारदर्सन कर सकता है ये दिन्दैल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आज़ादी के बाद देश में जो हीन भावना थी उससे आज़ादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया वो कहते भी थे हमारी आज़ादी तभी सारतक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृती और पहचान की अभिवक्ति करे इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था दिन दैल उपाय जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान पर महजुद व्यक्ति होता है आज हादि के अमरित काल में हम दिन दैल जी को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतना ही आगे लेकर जाने की हम सब को प्रगणा मिलेगी मेरे प्यारे देश्वासियों आज से तीन दिन बात यानि 28 सितंबर को अमरित महुद्शव का एक विशेश दिन आ रहा है इस दिन हम भारत मा के वीर सपूत बगत सिहींजी की जैनती मनाएंगे बगत सिहींजी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रधांजली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है यह तै किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद बगत सिहींजी के नाम पर रखा जाएगा इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी मैं चंडिगर्ट, पंजाब, हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बद बढ़ाई देता हूँ साथियों हम अपने स्वतंतरता सेनानियों से प्रेणा ले उनके आदर्सों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाएं यही उनके प्रती हमारी सरधान्जली होती है शहीदों के समारक, उनके नाम पर स्थानों और स्थानों के नाम हमें कर्तव्वे के लिए प्रेणा देते हैं अभी कुछ दिन पहले ही देश ने कर्तव्य पत पर नेता जी सुभा चंदर बोश की मुर्ति की स्थापना के जरिये भी ऐसा ही एक प्रयास किया है और अब सहीद भगत्षी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्सव में हम जिस तरह स्वतनत्ता सेनानियों से जुड़े विशेस अवसरों पर सेलिबरेट कर रहे हैं उसी तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करे वैसे मेरे प्यारे देश्वासियों आप सभी के पास 28 सितंबर को जबी है जानते हैं क्या है मैं जरिब दो शब्द कहूंगा लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा ये दो शब्द है सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ गया न जोश हमारे देश में अमरित महोत्सव का जो अभियान चल रहा है उन्हें हम पूर मनोयोग से सलिबरेट करें अपनी खुशियों को सब के साथ साजा करें मेरे पहरे देशवासियों कहते हैं जीवन के संगर्सों से तपे हुई व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा टिक नहीं पाती अपनी रोज मर्रा के जिन्दगी में हम कुछ ऐसे साथकों को भी देखते है जो किसी ना किसी सारीरिक चुनोती से मुकाबला कर रहे हैं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो यहां तो सुन नहीं पाते या बोलकर अपनी बात नहीं रख पाते ऐसे साथियों के लिए सबसे बड़ा संबल होती है साइन लेंगवेज लेकिन भारत में बरसों से एक बड़ी दिक्कत ये थी कि साइन लेंगवेज के लिए कोई सपस्ट हावभाव ताए नहीं थे स्टैंडर्स नहीं थे इन मुश्किलों को दूर करने के लिए ही वर्थ 2015 में इंडियन साइन लेंगवेज रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर के स्थापना कुई थी मुझे खुशी है के सांस्थान अब तक दस हजार वर्ड्स और एक्स्परेशन्स की डिक्षनेरी तयार कर चुका है दो दिन पहले यानि 23 सितंबर को साइन लेंगवेज डे पर कई स्कुली पार्टक्रमों को भी साइन लेंगवेज में लॉंच किया गया है साइन लेंगवेज के 23 स्टांडर को बनाये रखने के लिए राष्ट्रिय सिक्षान निती में भी काफी बल दिया गया है साइन लेंगवेज जो डिक्षनेरी बनी है उसके वीडियो बना कर भी उनका निरंतर प्रसार किया जा रहा है यूटूब पर कई लोगों ने कई संस्थानों ने इंडियन साइन लेंगवेज में अपने चैनल सुरू कर दिये हैं यानि साथ आठ साल पहले साइन लेंगवेज को लेकर जो अभियान देश में प्रारंभ हुआ था अब उसका लाब लाखों मेरे दिव्यान भाई बहनों को होने लगा है हर्याना के रहने वाली पूजा जी तो इंडियन साइन लेंगवेज से बहुत खुश है पहले वो अपने बेटे से ही संभाद नहीं कर पाती थी लेकिन 2018 में साइन लेंगवेज की ट्रेनिंग लेने के बाद मा बेटे दोनों का जीवन आसान हो गया है पूजा जी के बेटे ने भी साइन लेंगवेज सीखी और अपने स्कूल में उसने स्टोरी टेलिंग में प्राइज जीत कर भी दिखा दिया इसी तरह टिंका जी की छे साल की एक बिटिया है जो सुन नहीं पाती है टिंका जी ने अपनी बेटी को साइन लेंगवेज का कोर्स कराया था लेकिन उन्हें खुद sign language नहीं आती थी इस वज़े से वो अपने बच्ची से communicate नहीं कर पाती थी अब टिंका जिने भी sign language की ठेनी ली है और दोनों मा बेटी अब आपस में खूब बाते किया करती है इन प्रयासों का बहुत बड़ा राव किरला की मंजुजी को भी हुआ है मंजुजी जन्म से ही सुन नहीं पाती है इतना ही नहीं उनकी परेंट की जीवन में भी यह स्थिती रही है ऐसे में sign language ही पूरे परिवार के लिए समवा का जरिया बनी है अब तो मंजुजी खुद ही sign language की teacher मनने का भी फैसला दे लिया है साथियों बै इसके बारे में मन की बात में इसली भी चर्चा कर रहा हूं ताकि Indian sign language को लेकर awareness बढ़े इससे हम अपने दिव्यां साथियों की अधिक से अधिक मदद कर सकेंगे भाव और बहनों कुछ दिन पहले मुझे ब्रेल में लिखी हेम कोष की एक copy भी मिली है हेम कोष असमिया भाषा की सबसे पुरानी dictionary में से एक है यह 19-वी सताबदी में तयार की गई थी इसका संपादन प्रख्याद भाषावीद हेम चंद्रब बरवाजी ने किया था हेम कोष का ब्रेल एडिशन करीब 10,000 पन्नों का है और यह 15 वल्यूम से भी अधिक में प्रकाशिर होनी जा रहा है इसमें एक लाग से भी अधिक शब्दों का अनुवाद होना है मैं इस संब्यदन सिल प्रयास की बहुत सराना करता हूँ इस तरह के हर प्रयास दिव्यांग साथियों का कौशल और सामर्थ बदाने में बहुत मदद करते हैं आज भारत पारा स्पोर्ट्स में भी सफलता के परचम लहरा रहा है हम सभी कई टूर्नामेंट्स में इसके साक्षी रहे हैं आज कई लोग ऐसे हैं जो दिव्यांगों के बीच फिटनेस कल्चर को जमिनी स्थर पर भढ़ावा देने में जूटे हैं इससे दिव्यांगों के आत्मिस्वास को बहुत बल मिलता है मेरे प्यारे देश पास्यों मैं कुछ दिन पहले सूरत की एक बिटिया अन्वी से मिला अन्वी और अन्वी के योग से मेरी वो मलाकात इतनी यादगार रही है कि उसके बारे में मैं मन की बात के सभी स्रोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ साथियों अन्वी जन्म से ही डाउन सिंड्रॉम से पीडित है और वो बच्पन से ही हार्ट की गंभीर बिमारी से भी जूजती रही है जब वो किवल तीन महने की थी तभी उसे ओपन हार्ट सरजरी से भी गुजरना पड़ा इन सब मुश्किलों के बावजूद न तो अन्वी ने और नहीं उसके माता पिता ने कभी हार मानी अन्वी के माता पिता ने डाउन सिंड्रॉम के बारे में पूरी जानकरी खटा की और फिर ताय किया कि अन्वी की दूसरों पन दिर्फरता को कम कैसे करेंगे उन्होंने अन्वी को पानी का ग्लास कैसे उठाएना जूते के फिते कैसे बाणना कपड़ों के बटन कैसे लगाना ऐसी छोटी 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 चीजे सिखाना शुरू किया कौन सी चीज की जग कहा है कौन सी अच्छी आधत होती है इस सब कुछ बहुत धैरिये के साथ उन्होंने अन्वी को सिखाने की कोशिश की बीटिया अन्वी ने जिस तरह सिखने की इच्छा सक्ती दिखाई अपनी प्रतिभा दिखाई उससे उसके माता पिता को भी भावत होस्ला मिला उन्होंने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेजित किया मुसिबत इतनी गंभीर थी कि अन्वी अपने दो पैर पर भी खड़ी नहीं हो पाती थी ऐसी परिस्तिते में उनके माता पिताजी ने अन्वी को योग सिखने के लिए प्रेजित किया पहली बार जब वो योग सिखाने वाली कोच के पास गई तो वे भी बड़ी दुविधा में थे कि क्या ये मासुम बच्ची योग कर पाएगी लेकिन कोच को भी शायद इसका अंदाजा नहीं था कि अन्वी किस मिट्टी की बनी है वो अपनी मा के साथ योग का अभ्यास करने लगी और अब तो वो योग में एक्सपर्ट हो चुकी है अन्वी आज देश भर के कंपुटिशन में हिस्सा लेती है और मेडल जिती है योग ने अन्वी को नया जीवन दे दिया अन्वी ने योग को आत्मसाथ कर जीवन को आत्मसाथ किया अन्वी के माता पिता ने मुझे बताया कि योग से अन्वी के जीवन में अद्भूत बलाव देखने को मिला है अब उसका सेल्फ कॉंफिडनस गजब का हो गया है योग से अन्वी की फिजिकल हेल्थ में भी सुधार हुआ है और दवाओं की जरूरत भी कम होती चली ज़िया रही है मैं चाहूंगा कि देश विदेश में मौझूद मन की बात के स्रोता अन्वी को योग से हुए लाप का विज्ञानिक अध्यान कर सके मुझे लगता है कि अन्वी एक बढ़िया केस्टरी है जो योग के सामर्थ को जाचना परक्षना चाहते हैं ऐसे विज्ञानिको ने आगे आकर के अन्वी की इस सफलता पर अध्यान करके योग के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना चाहिए ऐसी कोई भी रिसर्च दुनिया भर में डाउन सिंड्रॉम से पीडि बच्चों की बहुत मदद कर सकती हैं दुनिया अब इस बाद को स्विकार कर चुकी है क कि फिजिकल और मेंटल वेलनेस के लिए योग बहुत जादा कारगर है विशेशकर डायविटीज और ब्लड प्रिसर से जूड़ी मुश्किलों में योग से बहुत मदद मिलती है योगी की ऐसी ही शक्ति को देखते हुए 21 जून को सयुक्त राष्ट ने अंतराष्टिये योग दिवस्त मनाना ताइक किया हुआ है अब युनाइटेड नेशन सयुक्त राष्ट ने भारत के एक और प्रियास को रेक्रिनाइज किया है उससे सम्मानित किया है ये प्रियास है वर 2017 में शुरू किया गया इंडिया हैफर्टेंशन कंट्रोल इनिशेटिव इसके तह ब्लड प्रिशर की मुश्किलों से जूज रहें लाखों लोगों का इलाज सरकारी सेवा केंद्रों में किया जा रहा है जिस तरह इस इनिशेटिव ने अंतराष्टिय समस्ताओं का ध्यान अपनी और खीचा है वो अभुत्पुर्व है ये हम सब के लिए उत्सा बढ़ान करने वाली बात है कि जिन लोगों का उपचार हुआ है उनमें से करीब आधे का ब्लड प्रेशर कंट्रोल में है मैं इस इनिशेटिव के लिए काम करने वाले उन सभी लोगों को बहुत-बहुत बदाई देता हूं जिन्नों ने अपने अथर परिश्रम से इसे सफल बनाया साथियों मानव जीवन की विकास यात्रा निरंतर पानी से जुड़ी हुई है चाहे वो समंदर हो नदी हो या तालाग भारत का भी सहुभागे हैं कि करीब साड़े साथ हजार किलोमेटर से अधीक लंबी कोस्ट लाइन के कारण हमारा समुद्र से नाता अतूट रहा है यह तटिय सिमा कई राज्यों और दिपों से होकर गुजरती है भारत के अलग अलग समुदायों और विविदिताओं से भरी संस्कृति को यहां फलते फुलते देखा जा सकता है इतना ही नहीं इन तटिय इलाकों का खानपान लोगों को खुब आकरशित करता है लेकिन इन मजेदार बातों के साथ ही एक दूखत पहलू भी है हमारी यह तक्तिय क्षित्र परियावरन से जुड़ी कई चुरोतियों का सामना कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज मरीन एकोसिस्टिम के लिए बड़ा खत्रा बना हुआ है तो दूसरी और हमारे बीचीच पर फैली गंद की परिशान करने वाली है हमारी यह जिम्मेदारी बनती है कि हम इन चुनोतियों के लिए गंभीर और निरंतर प्रियास करें यहां में देश के ततियस खित्रों में कोस्टल क्लिनिंग की एक कोशिश स्वच्छ सागर स्वर्षित सागर इसके बारे में बात करना चाहूँगा पांच जुलाई को शुरू हुआ यह अभियान बीते 17 सितंबर को विश्व कर्मा ज्यन्ति के दिन संपन हुआ इसी दिन कोस्टल क्रीनप देवी था आजहादी के अमरत महुत्सों में शुरू हुई यह महीम 45 दिनों तक चली इसमें जन भागीदारी देखते ही बन रही थ इस प्रयास के दोरान पूरे धाई महिने तक सफाई के अनेक कारकम देखने को मिले गोवा में एक लंबी हुमन चेन बनाई गई काकिनाडा में गणपती विसरजन के दोरान लोगों को प्लास्टिक से होने वाले नुक्सान के बारे में बताया गया एनेसेस के लगबग पाज हजार युवा साथ्यों ने तो तीस टंद से अधिक प्लास्टिक एकत्र किया ओडिशा में तीन दिन के अंदर बीस हजार से अधिक स्कूली चात्रों ने प्रण लिया कि वे अपने साथ ही परिवार और आसपास के लोगों को भी स्वच्छ साग करेंगे मैं उन सभी लोकों को बढ़ाई देना चाहूंगा जिनोंने इस अभ्यान में हिस्सा लिया इलेक्टेड ऑफिशल्स खासकर शहरों के मेर और गाओं के सरपंचों से जब मैं संभात करता हूं तो यह आगरत जरूर करता हूं कि स्वच्छता जैसे प्रहासों में ल यूद्फ और परिवर्तन पिछले आंट सालों से यह टीम स्वच्छता और दूसरी सामुदाई गतिविद्यों को लेकर काम कर रही है उनका मोटो बिलकुल क्लियर है स्टॉप कंप्लैनिंग स्टार्ट एक्टिंग इस टीम ने अब तक शहर भर की 370 से जादा जगहों का स स्थान पर यूद्फ और परिवर्तन के अभ्यान ने सो से डेर सो नागरिक को जोड़ा है प्रतेग रविवार को यह कारकम सुबह सुरू होता है और दोपर तक चलता है इस कारे में कचरा तो हटाया ही जाता है देवारों पर पेंटिंग और आर्टिस्टिक स्कैचीज बन करते हैं बैंगलोरू के यूद्फ और परिवर्तन के प्रयासों के बाद मैं आपको मेरट के कबार से जुगार अभ्यान के बारे में बताना चाहता हूं यह अभ्यान परियावरन की सुरक्षा के साथ साथ शहर के संदरी करण से भी जुड़ा है इस मुहीम की खास बात यह अभी है कि इसमें लोहे का स्क्रैप, प्लास्टिक बेस्ट, पुराने टायर और ड्रम जैसी बेकार हो चुकी चीजों का प्रयोक किया जाता है कम खर्चे में सार्वजनिक स्थलों का संदरी करण कैसे हो यह अभ्यान इसकी भी एक मिशाल है इस अभ्यान से जुड़े सभी इसमें लोगों की मैं रदय से सरहना करता हूँ, मेरे प्यारे देश वास्यों इस समय देश में चारों और उत्सव की रोनक है, कल नवरात्री का पहला दिन है, इसमें हम देवी के पहले स्वरूप माशाईल पुत्री की उपासना करेंगे, यहां से नव दिनों का नियम, सं और उपास फिर विजया दस्मे का पर्व भी होगा, यानि एक तरह से देखें तो हम पाएंगे कि हमारे पर्वों में आस्ता और आध्यात्मिक्ता के साथ साथ कितना घहरा संदेश भी चिपा है, अनुशासन और संयम से सिद्धी की प्राप्ति और उसके बाद विजय का प होता है, दसरे के बाद धंतरस और दिवाली का भी परवाने वाला है, साथियों, बीते वर्सों से हमारे त्यहरों के साथ देश का एक नया संकल्प भी जुड़ गया है, आप सब जानते हैं, ये संकल्प है, वोकल फर लोकल का, अब हम त्यहरों की खुशी में, अपने लोक कारीगरों को, सिल्फकारों को और व्यापार्टियों को भी शामिल करते हैं, आने वाले दो अक्तूबर को बापू की जन्ती के मोके पर हमेशा भ्यान को और तेज करने का संकल्प लेना है, खादी, हैंडलूम, हैंडिक्राप, ये सारे प्रोड़क के साथ साथ लोकल सामान जरूर खर दे, आखिर इस त्योहार का सही आनन भी तब है, जब हर कोई इस त्योहार का हिस्सा बने, इसलिए स्थानिय प्रोड़क के काम से जुड़े लोगों को हमें सपोर्ट भी करना है, एक अच्छा तरीका ये हैं कि त्योहार के समय हम जो भी गिफ्ट करें, उसमें इस प्रकार के प्रोड़क को शामिल करें, इस समय यह अभ्यान इसलिए भी खास है, क्योंकि आजहादी के अमरित महोसव के दोरान हम आत्म निर्भर भारत का भी लक्ष लेकर चल रहे हैं, जो सही मायने में आजहादी के दिवानों को एक सच्ची स्रद्धान्जली होगी, इसलिए मेरा आपसे निवेदन है, इस बार खादी, हैंडलूम या हैंडिक्राफ इस प्रोड़क को खरीदने के आप सारे रिकॉर्ड तोड़ दे, हमने देखा है, त्योहारों पर पैकिंग और पैकेजिंग के लिए, पॉलितिन बैक्स का भी बहुत इस्तिमाल होता रहा ह है, स्वच्छता के परवों पर, पॉलितिन का नुक्सान का रख कच्रा, ये भी हमारे परवों की भावना के खिलाब है, इसलिए हम स्थानिय तरपर बने हुए, नौन प्लास्टिक बैक्स का ही इस्तिमाल करें, हमारे हां जूट के, सूट के, केले के, ऐसे कितने ही पार्म पर इक बैक का चलन एक पर फिर से बढ़ रहा है, ये हमारी जिम्मेदारी है, कि हम त्योहारों के अवसर पर, इनको बढ़ावा दें, और स्वच्छता के साथ, अपने और परियावन के स्वास का भी ख्याल रखें, मेरे प्यारे देश्वास्यों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है पर हित शरीष धर्म नहीं भाई यानि दूसरों का हित करने के समान दूसरों की सेवा करने उपकार करने के समान कोई और धर्म नहीं है पिछले दिनों देश में समान सेवा की इसी भावना की एक और जड़क देखने को मिली आपने भी देखा होगा कि लोग आके आकर किसी न किसी टीबी से पीडित मरीच को गोड़ ले रहे हैं उसके पौश्टिक आहार का बीड़ा उठा रहे हैं दरसल ये टीबी मुक्त भारत अभ्यान का एक हिस्सा है जिसका आधार जन भागीदारी है कर्तव्य भावना है सही पोशन से ही सही समय पर मिली दवाईयों से टीबी का इलाज संभव है मुझे विश्वास है कि जन भागीदारी की इस शक्ति से वर्थ दोहजार पचीस तक भारत जरूर टीबी से मुक्त हो जाएगा साथियों केंदर सासित प्रदेश दातरा नगर हवेली और दमन दिव से भी मुझे एक ऐसा उदाहरन जानने को मिला है जो मन को छू लेता है यहां के आदिवासिक छेत्र में रहने वाली जीनू रावत्किया जी ने लिखा है कि वहाँ चल रहे गाम दत्तक तारिकम के तहट मेडिकल कॉलेज के स्टूरंस ने पचास गाउं को गोड लिया है इसमें जीनू जी का गाउं भी शामिल है मेडिकल के एचात्र बिमारी से बचने के लिए गाउं के लोगों को जागरुक करते हैं बिमारी में मदद भी करते हैं और सरकारी योजनाओं के बारे में भी जानकरी देते हैं परोपकार की ये भावना गाओं में रहने वालों के जीवन में नई खुश्यां लेकर आई हैं, मैं इसके लिए मेडिकल कॉलेज के सभी विद्यार्थियों का अभिनादन करता हूँ साथियों मन की बात में नए नए विश्यों की चर्चा होती रहती हैं, कई बार इसकारकम के जरिये हमें कुछ पुराने विश्यों की गहराई में भी उतरने का मोका मिलता है पिछले महिने, मन की बात में मैंने मोटे अनाच और वर्ष 2023 को इंटरनेशनल मिलेटियर के तौर पर मनाने से जूरी चर्चा की थी इस विश्यों को लेकर लोगों में बहुत उत्सुकता है, मुझे ऐसे धेरों पत्र मिले हैं, जिसमें लोग बता रहे हैं, कि उन्होंने कैसे मिलेट्स को अपने दैनिक भोजन का हिस्सा बनाया हुआ है कुछ लोगों ने मिलेट्स से बनने वाली पारमपारिक बेंजनों के बारे में भी बताया है एक बड़े बडलाव के संकेत है, लोगों के इस उत्साओं को देख कर, मुझे लगता है कि हमें मिलकर एक ई-बुक तयार करनी चाहिए जिसमें लोग मिलेट्स से बनने वाले डिसेश और अपने अनुभवों को साजा कर सके, इससे इंटरनेशनल मिलेट्स येर शुरू होने से पहले हमारे पास मिलेट्स को लेकर एक पब्लिक एंसाइक्लोपीडिया भी तयार होगा, और फिर इसे माइग गौव पॉर्टल पर पब्लीज कर सकते हैं साथियों, मन की बात में इस बार इतना ही, लेकिन चलते चलते मैं आपको नेशनल गेम्स के बारे में भी बताना चाहता हूँ 29 सितंबर से गुजरात में नेशनल गेम्स का आयोजन हो रहा है। इस बड़ाई खास मुका है क्योंकि नेशनल गेम्स का आयोजन कई साल बाद हो रहा है। कोवीड महमारी के वज़र से पिछली बार के आयोजनों को रत करना पड़ा था। इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले हर खिलाडी को मेरी बहुत बहुत शुब कामना है। इस दिन खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने करिए मैं उनके बीच में ही रहूँगा। आप सब भी नेशनल गेम्स को जरूर फॉलो करें और अपने खिलाडियों का होसला बढ़ाएं। अब मैं आज के लिए विदा लेता हूँ। अगले महिने मन की बात में नए विश्यों के साथ आप से फिर मिराकात होगी। धन्यवाद। नमस्कार। करि leven हम भी रहूं झाप स्झ्ट येश